नवस्कार आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में साप और नेबला एक साथ देखना सपने में साप और नेबले की लड़ाई देखना कैसा होता है और ये सुब सपना होता है ये सुब सपना होता है क्या कहता है सपनसास्ता आज के वीडियो में हम आपको सारकी जानकारी देंगे इसलिए आप से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक जरूर दिखेगा अगर चैनल पर पहली वारा हैं तो चैनल को सब्सकाइब कर देना अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के मादिम से पूछ भी सकते हैं अब चलिए बात कर लेते हैं सपनसास्त के नुसा सपने में नेवला देखना सुब होता है या सुब अगर आपके सपने में नेवला आता है तो ये सुब सपना होता है नेवला जैसे की कुवेयर का बाहन होता है अगर आपको सपने में नेवला अगर दिखाई दे तो इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपको बड़ा धनलाब होने वाला है बाई अगर आपको साप दिखाई देता है तो ये कुंस्ठा का प्रतीक माना जाता है ऐसा माना जाता है कि आने वाले समय में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है बाई अगर आपको सपने में साप काट लेता है तो ये सुब सपना होता है स्वब्ण सास्थर के अनुसार यह आपकी जिंदगी बढ़ने का प्रतीक भी माना जाता है भाई आप बात कर लेते हैं कभी कभार हमको साप और नेवले एक साथ सपने में दिखाई दे जाता है इस पर स्वब्ण सास्थर क्या अपना मत रखता है तो हमारा सपन सास्तर कहता है ऐसा बहुती कमबार सपने में आता है जिसमें आप साप और नेवले की लड़ाई देखते हैं लेकिन अगर आपको यह सपना आता है तो यह सुब भी होता है और असुब भी होता है जैसा कि साप और नेवले की लडाई देखते हैं नेवला साप को देखते ही उसे मार कर खाने की कोशिज करता है और साप नेवले से बचने की अगर आप सपने में साप और नेवले की लड़ाई देखते हैं तो ये सपना हमें बताता है कि आने वाले दिनों में हमारे जीवन में संगर्स उत्पन हो सकता है जैसा कि अगर आप एक ब्यापारी बेखते हैं तो आने वाले दिनों में आपको ब्यापार में बहुत ज़्यादा competition का सामना करना पड़ सकता है आपके चीर प्रतुदंदी आपके उपर हमला करने की कोसिस कर सकते हैं आपके ब्यापार बन्द कादी को बंद कराने का भूप प्रयास कर सकते हैं इसके अलावा हो सकता है कि आपको सप्लाई में भी दिक्कत हो बहिए बात कर लेते हैं अगर इस्तरियों को ये सपना आए जिसमें वह साप और नेवले की आपस में लड़ाई देखती है तो ये सपना अच्छा नहीं होता है इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में उनका किसी से बात विवाद हो सकता है ये बात विदावाद उनके पती के जाद भी हो सकता है देवरानी जिठानी का भी हो सकता है और सास और बहु का भी हो सकता है बहिएं बात कर लेते हैं कवारी इस्तरी एगर ये सपना देखे तो उसके लिए भी असुप सपना माना जाता है ऐसा माना जाता है जिस भी कवारी इस्तरी को ये सपना आता है उसके में घर में लड़ाई होने लगती है पिता पुत्री की लड़ाई हो सकती है, माता और पुत्री की लड़ाई होगी और इसके अलाबब पिता पुत्री की लड़ाई हो सकती है, भाई वहन की लड़ाई हो सकती है और ये लड़ाई नॉर्मल सी नहीं होगी, काफी तगड़ी लड़ाई हो सकती है एक दूसरे को काफी नुपसान पहुचा सकते हैं ये सपना हमको इस वाद का संकेट देता है वहीं अगर आप सपने में देखते हैं कि आप देखते हैं कि सपने में जो है नेवले ने साप को मार दिया है तो यह सुब सपना होता है, यह सपना बताता है कि आने वाले समय में आपकी गरीवी का अंत होने वाला है अगर आप अभी के टाइम पर तरजिता से जूज रहे हैं आप देख रहे हैं कि आप मैंनत करने के बाप जूद अच्छा धन अरजित नहीं कर पा रहे हैं और आमको सपने में साप और नेवला आपस में लड़ते हुए दिखाई देते हैं और जिसमें नेवला बिज़ई होता है तो ये धनकी प्रगरती का सपना देता है इसके अलाबा ये सपना हमें बताता है कि आने वाले समय में हमको अपने सत्रों को पराजित करने में काफी आसानी होगी और हम उनके जितने भी मततब्य हैं उनको धरासा ही कर सकते हैं ये हमारे competition वाले लोग हो सकते हैं जैसे हमारे दुस्मन बगएरा हमारे business में हमारे colleague या हमारे पडोसी बगएरा जो हमसे सदेव जलते रहते हैं और उनकी भावना रहती है कि हमको बैस जादा से जादा परिसान होते हुए देखें अगर ऐसा सपना आता है तो ये सपना हमें बताता है कि आने वाले समय में हमारी दिक्ते समाप्त होने वाली है उमेद करते हैं जानकरी पसंद आई होगी चनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यों फूर वच्चिन